हाई गाईज, स्वाखित है आपका आपकी ओन यूट्यूब चैनल फॉर क्रेटिव स्टेडिस पे अब आप सोच रहे होगे कि मैंने अचानक से आज फर्स टैम आपका वेलकम हिंदी में कैसे किया क्योंकि basically तो मैं बोलती हूँ, hey guys, welcome back to your youtube channel तो guys, आज फर्स ट्विस्ट है, आज अभी सरका session मैं करा रही हूँ तो इस बिच अगर कुछ भी सब्दों में गलत pronunciation हूँ, तो I'm sorry for that in advance तो देखते हैं फटाफर्ट से क्या है आज का subject name, subject code, program code and आपके important questions ठीक है So your subject code is BHDLA 136, आपका subject name है हिंदी भाषा लेखन कोशल और आपका program है BAG तो देखते हैं questions क्या है First question, व्यक्तिक लेखन से क्या अभिप्राय है Question number two, प्रभावी लेखन क्या है प्रभावी लेखन के कौन-कौन से गुन होने चाहिए या प्रभावी लेखन की विसेस्ता बताईए तो question number 3 प्रभावई लेखन से आप क्या समझते हैं question number 4 तार्गिक लेखन से आप क्या समझते हैं question number 5 वर्नात्मक लेखन से आप क्या समझते हैं question number 6 किसी भी विशय पर रिपोर्ट लेखन या समाचार पर लेख लिखे question number 7 नोट्स लेखन पर प्रकास जालिए I hope मैंने सही प्रनांस किया हो अगर नहीं तो I am really sorry तो question number 8 सब्दों की ड्रिष्टी से भासा की दोस्तर कौन-कौन से है question number 9 परिभाशत सब्द किसे कहते है question number 10 प्रभावी लेखन की गुन कौन-कौन से वर्ण करे तो देखते हैं कि हम लोग का next question कौन सा है so question number 11 quote missing पर प्रकास डालिए question number 12 समाचार लेखन का आरम हम किन-किन विधियों द्वारा करते है how do we start report writing or how do we start writing any news तो ये बोला गया इसमे तो guys ये सारी questions बहुत important है तो आपको ये सब जरूर जरूर से देखना है और जरूर जरूर से note down करना है ठीक है अब देखते कि अगला question कौन सा है question number 13 प्रभावी लेखन के दो उदेश्य बताईए question number 14 संपादक किये लेखन के क्या अभिप्राय है I hope सही प्रणॉंस किया मैंने संपादक किये लेखन से क्या अभिप्राय है question number 15 भाव पल्लफ से आप क्या समझते हैं so guys for creative studies आपके लिए बहुत महनत करते हैं तो बस प्लीज अपना support बनाए रखिए अपना साथ देते रहिए and आपके friends से बोलिए कि वो भी attend करी classes और वो भी देखी कि क्या से इनको help मिलता है और अगर आपको कोई help मिल रहा है या आप इससे अच्छे से prepare कर पारें तो comment section में बताए and लोगों से share कीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे interesting videos and information time to time लिखे आ सके तो question number 16 विराम चिन पर टिपनी लिखे that's short note right so question number 17 सब्दो के भिनस त्रोतों पर विचार विमर्स करे question number 18 वर्नात्मक लेखन की क्या-क्या विसिस्ताएं होती है once more वर्नात्मक लेखन की क्या-क्या विसिस्ताएं होती है तो guys question number 19 क्या वो देखते हैं हम लोग मसोदा लेखन पर लेख लिखे once more मसोदा लेखन पर लेख लिखे and last question of this session is question number 20 रचना के प्रकारों का परिचाए दे तो guys हमेशा आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप questions का answers लिखो तो आप उसको एकदम neat and clean way से लिखो और उसके बात में हमेशा हर सब्दों को आपको सही तरह लिखना है मतलब किसी भी spelling पे mistake नहीं करना है क्योंकि जो teachers है वो उसके भी ध्यान देते है तो spelling error बिल्कुल नहीं करना है and कभी essays and all लिखना जाए जैसे कि short note हो गया, tip नहीं लेखन हुआ या जो भी हुआ, step के जो भी बाजाते उसमें आपको एक alignment में लिखना है ज्यादा gap नहीं करना है एक alignment में लिखना है और हर words के बीच में एक minimal gap होना चाहिए तो कुछ-कुछ छोटी-छोटी बात है जिसका ध्यान रखने से हम अपने जो tutors है जो भी हमारा answer paper check करेंगे उस पे अच्छा प्रभाव डाल सकते हैं उन्हें भी लगेगा कि हाँ इस student को इस पार में पता है तो guys ऐसे छोटी-छोटी interesting बातों पर ध्यान दीजिएगा सारे questions को जरूर देखना है कुछ भी miss नहीं करना है इन्में से अगर आपको कुछ ना समझ में है तब comment कर सकते हैं अपना best देना है सबसे important हम अपना best देने हैं तब questions लाने के लिए आप अपना best देजिए सारे exams को अच्छे से एटेम करके और या गाईस आपके exams कैसे हुए उसका mention जरू कीजिएगा comment पे So I hope our every videos are very useful for you guys and I hope आपको हमारा efforts अच्छा लगे and हम ऐसे ही आपके लिए लगाता काम कर सके वीडियो पसंद आए हमारा तो लाइक कीजिए एपसी इसके साथ जुड़े रहे और उको जोड़े रखे और इसके पाद सब्सक्राइब कीजिए So like, share, subscribe के procedure को follow कीजिए और छोटा सा bell icon इसको hit कीजिए आज के interesting class में मेरे साथ रहने के लिए बहुत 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 थैंक यू So, bye guys